नमस्कार, JyotishIndrani में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाली हूँ अति धनदायक, अकस्मातिक धनदायक चिन्ह हथेली में कहाँ पे देखना चाहिए। जैसा कि आप लोगों को जिन्हें पता होगा उन्हें पता चल गया होगा मैं किस बारे में बात करती हूँ। अकस्मातिक जैसे ही नाम आता है तो राहु का याद आता है ना, तो सडन आपको धन वेल्थ राहु पे एक एक साइन के बारे में मैं बताऊंगी, तिल के बारे में भी बताऊंगी, triangle के बारे में भी बताऊंगी, क्रॉस के बारे में भी बताऊंगी, मतलब हर एक साइन के बारे में बताऊंगी। यदि rahu mount पे उभरे तो क्या होता है। राहु, देखिए राहु नाम सुनते ही कितना ज्यादा डर लग जाता है ना, बट राहु से डरने की कोई बात नहीं है। राहु हमेशा नहीं निगेटिव करता है, हमेशा वो निगेटिव बिल्कुल नहीं करता है, कभी कभी वो पॉजिटिव भी करता है। लेकिन राहु का किया हुआ पॉजिटिव राहु के तरह ही होता है। जिस प्रकार से आपको sudden name fame धन मिलेगा, अगर उसको सही से यूटिलाइज किए तो ठीक है, नहीं तो वो फिर नीचे आ जाएगा, तो इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ेगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं राहु। तो राहु का क्षेत्र हथेली में कहाँ पे होता है? एकदम से बीचों बीच क्षेत्र होता है राहु का। राहु का जिस प्रकार से यहाँ पे बीचों बीच का क्षेत्र होता है, और उसी प्रकार से राहु में सारे ग्रहों के गुण होते हैं। राहु में सूर्य के भी गुण होते हैं, राहु में चंद्र के गुण होते हैं, राहु में मंगल के, शुक्र के, बुध के, गुरु के, हर एक ग्रहों के गुण होते हैं। इसीलिए इसे हम लोग डिप्लोमेटिक प्लेनेट भी बोलते हैं, इसे हम लोग मैनिपुलेटिव प्लेनेट भी बोलते हैं, इसे हम लोग बहुत चालू प्लेनेट बोलते हैं, इसे हम लोग एकदम से गिरगिट की तरह रंग बदलने वाले, जिनके भी kundli में राहु की प्रधानता होगी उन्हें पता होता है कहाँ पे क्या बोलना है और कहाँ पे किस तरह से बोलना है। अगर राहु आपका प्रबल हो जाए तो आप बहुत बड़े पॉलिटिशियन बनेंगे और सफलता की बहुत ऊंचाई तक पहुंचेंगे, है ना। तो राहु बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि उनमें सारे ग्रहों का गुण होता है, यही पॉइंट है। और राहु का स्थान भी बीच का होता है, तो राहु हथेली में देखें ज्यादा गड्ढा हो तो निगेटिव है, ज्यादा उभरा हो तो अति विकसित है, तो बहुत ही चालू फ्रॉड करने वाले व्यक्ति है। किसी का हाथ देखेंगे एकदम से उभरा हुआ हो ये, तो उससे हमेशा अलर्ट रहें क्योंकि वो बहुत चालू व्यक्ति होता है। चालू इन सेंस फ्रॉड करने वाला, ठगी टाइप का होता है ना, तो ये चीज होता है राहु। अब देखिए आपका जो राहु का बीच का क्षेत्र है, तो ये आपका जीवन रेखा हो गया, ये आपका मस्तिष्क रेखा हो गया, ये heart line, और ये जो है ना आपका, और ये जो एरिया बीचों बीच एरिया, ये राहु का एरिया होता है। तो यहाँ पे होते हैं हमारे राहु महाराज। और राहु जो हमारे जो है ना रिलेशन में मम्मी के, आपके मातृपक्ष, mother का जो भी रिलेटिव होता है, आपके मामा वगैरह का रिप्रेजेंट करता है। अगर यहाँ पे आपको स्टार का साइन दिखे राहु पे आप देखेंगे, हाँ, लेकिन ये स्टार आपको देखना चाहिए, जैसा कि मैं पिछले वीडियो में भी बताऊं, स्टार आपका छोटा होना चाहिए, ठीक है, एकदम से सुंदर सा छोटा सा स्टार, टिमटिमाता हुआ स्टार होना चाहिए। तो स्टार अगर छोटा स्टार रहे तो मातृपक्ष एवं फ्रेंड से जितने भी आपके जो friend circle होता है, यहाँ पे अगर स्टार का साइन आपको किसी मैटर में शुभ फल देगा, लेकिन किसी मैटर में अशुभ फल देगा। तो यहाँ स्टार हो तो आपको अपने माता के जैसे मामा हो गया, आपके ननिहाल पक्ष हो गया, आपके फ्रेंड इन लोगों से आपको दूरी बना के रखेगा। भले आपका रिलेशन अच्छा हो, लेकिन ये राहु स्टार वाला राहु जहाँ पे स्टार हो, वो लोग आपको दूर रखेगा, अपने माता से दूर रखेगा, अपने ननिहाल से दूर रखेगा। ये स्टार का साइन, ठीक है। दूसरा क्या होता है, इन लोगों को आलसी तो बनाता ही बनाता है, और यंग एज में इन लोगों को आर्थिक तंगी बहुत ज़्यादा होती है यंग एज में। लेकिन जैसे जैसे एज बढ़ता है, 45 के बाद, 35 के बाद इन्हें आकस्मातिक धन का योग बनता है, सडन धन मिलने का योग बनता है। इसीलिए राहु पे स्टार देख के बहुत सारे पामिस्ट क्या बोलते हैं, आकस्मातिक धन मिलेगा, लेकिन कब मिलेगा? तो हम लोग क्या ना पेशेंस खोने लगते हैं क्या कि अभी तक नहीं मिला, कब मिलेगा, कब मिलेगा। लेकिन ये आपको यंग एज में कभी भी आकस्मातिक धन का लाभ नहीं कराएगा। ये आपको एक एज के बाद, एक तरह से आपका यंग एज खत्म हो जाने के बाद आकस्मातिक धन कराता है। ये स्टार यहाँ का स्टार, राहु का स्टार। दूसरी चीज क्रॉस हो, तो क्रॉस होना बिल्कुल भी अच्छा नहीं बोला गया है राहु पे। आपके नियर एंड डियर से विच्छेद का है, अलगाव का है। जो आपके सबसे नज़दीकी होंगे, जो आपके सबसे करीबी होंगे, उनसे अलगाव को बताता है राहु पे क्रॉस। ये क्रॉस का जो स्थिति होता है ना, वो आपको अलग अलग तरीके से सूट करता है। देखिए इस प्रकार से, यदि आपके मान लीजिए ये भाग्य रेखा और जीवन रेखा के बीच में हो, देखिए भाग्य और जीवन रेखा के बीच में हो, है ना, यहाँ पे, यहाँ पे हो तो यहाँ पे इस तरह से, इस तरह का आप देखेंगे किसी को भी दोनों से टच करता हुआ हो, भाग्य रेखा और जीवन रेखा के बीच में, यहाँ हो या फिर यहाँ हो, है ना, यहाँ पे, यहाँ पे हो, तो यहाँ इन दोनों के बीच में अगर क्रॉस हो, इन दोनों के बीच में क्रॉस है, ये बहुत ही निगेटिव होता है। निगेटिव में क्या होगा, ये ये आपको दुर्भाग्य और दुख का होता है और दुर्घटना से, बहुत बड़ी बड़ी दुर्घटना से कभी-कभी लोगों को देखा गया डेथ का भी सामना करना पड़ सकता है। अगर इस प्रकार का क्रॉस आपको दोनों को टच करके राहु के क्षेत्र में हो, जैसे कि ये सडन ही कराएगा, तो सडन दुर्घटना होना, सब घर में है, किसी का भूकंप में हो गया, किसी का जैसे आग लग जाना, एक्सीडेंट होना, मतलब सडन कोई भी चीज़ जिसको कि हम लोग को एक्सपेक्टेशन नहीं रहता है कि ये चीज़ होने वाला है, वो चीज़ हो जाना, ठीक है, बिल्कुल संभावना नहीं होता है। उन सभी चीज़ों में दुर्घटना वगैरह होने की संभावनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है यदि यहाँ पे क्रॉस हो तो। और, और स्टार भी हो तो सेम फल देता है, ठीक है, यहाँ पे आपको देखना है। आकस्मातिक धन भी देगा लेकिन वो भी प्रॉब्लम करेगा। उसके बाद क्या है ना, अगर भाग्य रेखा और माइंड रेखा के बीच में हो, अगर भाग्य रेखा और mind line के बीच में हो, यहाँ पे हो, है ना, तो ये आपको क्या करेगा, समाज से सहायता करवाएगा। ऐसे यहाँ का क्रॉस, वही ना, क्रॉस जो है ना राहु का, हर जगह का क्रॉस हर फल देता है, तो ये आपको समाज से सहायता कराएगा। अब देखिए क्या होता है, राहु अगर कम विकसित होता है तो क्या होता है, राहु का विकास कम हुआ हो, है ना, एकदम से अंडर डेवलप हो, तो ये लोग स्वयं ही धन का नाश करते हैं। स्वयं धन का नाश करने का मतलब क्या हो गया, देखिए राहु जैसा कि आपको jua satta, lottery, शेयर मार्केट वगैरह में बहुत लाभ कराता है। अगर आपके हथेली में राहु का पोजीशन निगेटिव है तो ये क्या कराएगा आपको, आपको खुद, आप कितना भी लोग मना करेंगे, कितना भी आपको एडवाइस देने वाले मना करेंगे, आप मत लगाओ पैसा यहाँ, तो आप पैसा लगाएंगे और उसमें आपका पैसा डूब जाएगा।
lottery लेंगे, lottery में पैसा डूब जाएगा। तो इस तरह की प्रॉब्लम होगी अगर राहु यहाँ पे डाउन पड़ा हुआ है तो ये आपको देखना बहुत जरूरी है। राहु डाउन और अप कैसे होता है ये मैंने वीडियो भी बता दिया और मैं थोड़ा सा बता देती हूँ। यदि ये बीच का एरिया बहुत गड्ढा हो तो राहु विकसित बिल्कुल नहीं है। अगर बहुत उभरा हो तो ये लोग ज़्यादा चालाक धूर्त तो होते हैं, ठगी भी होते हैं, फिर भी वो लोग अगर भाग आजमा सकते हैं, बट अगर अंडर डेवलप हो तो बिल्कुल भी भाग्य नहीं आजमाना चाहिए इन लोगों को, ठीक है। उसके बाद देखिए अगर यहाँ पे triangle हो जो कि बहुत ही शुभ होता है, अगर राहु पे triangle हो, है ना, इंडिविजुअल triangle हो या फिर इस तरह से भी money triangle. क्यों money triangle को हम लोग बोलते हैं बहुत अच्छा साइन? क्योंकि ये राहु के क्षेत्र में बना हुआ होता है, इसी वजह से इसे हम लोग शुभ बोलते हैं। तो बचपन से ही ये लोग अति धनी होते हैं, ये लोग बहुत धन होता है, उच्च पद प्राप्त करते हैं और राजनीति पॉलिटिक्स में बहुत सफलता मिलता है। साथ ही विद्वता, विद्वता बहुत होती है इन लोगों में, क्योंकि देखिए राहु प्रधान व्यक्ति बहुत विद्वान होते हैं, बहुत शार्प माइंड के होते हैं, इतने ज्यादा शार्प माइंड आप सोच भी नहीं सकते हो। आप एक टाइम में एक काम करते हो, लेकिन राहु प्रधान व्यक्ति मल्टीपल काम करेंगे एक टाइम में। एक उदाहरण से समझिए, अगर कोई राहु प्रधान व्यक्ति है, अगर टीवी देख रहा है तो सिर्फ वो टीवी नहीं देखेगा, टीवी भी देखेगा, कुछ लिखेगा भी, चाय भी पिएगा, बात भी करेगा, है ना। तो एक साथ में मल्टीपल काम करने का दिमाग उनका रहता है, है ना, इस तरह से। और सब में वो परफेक्ट रहेगा, ऐसा नहीं कि किसी में वो इस तरह से रहे, हर काम को परफेक्ट तरीके से करेगा। तो राहु प्रधान व्यक्ति इसीलिए बोला जाता है बहुत ज्यादा विद्वता होती है इनमें, उपकार की भी भावना रहती है। और साथ ही साथ ये लोग जो है ना मंत्री वगैरह बन सकते हैं, बहुत अच्छे अच्छे मंत्री, गृह मंत्री, राज्य मंत्री, जो भी हो, मंत्री हो, minister बनने का पावर रखता है राहु। अगर यहाँ पे triangle हो तो राहु पे इंडिविजुअल triangle हो, देखिए रेखाओं से मिलकर बन रही है सो तो अलग बात है, बट ये इंडिविजुअल अलग तरीके से बनी हो तो राजनीतिक में बहुत बड़े सफल व्यक्ति बनते हैं और मंत्री वगैरह तक बन सकते हैं। और यात्रा प्रेमी होते हैं, इन लोगों को यात्रा करना बहुत ज्यादा पसंद होता है और सैनिक वगैरह बनते हैं। और देखिए कभी कभी केंद्रीय मंत्री वगैरह भी बनने के चांसेस बढ़ जाते हैं। आपके rahu mount पे अगर triangle हो और सूर्य स्ट्रांग हो, गुरु और शुक्र अच्छा हो, तो डेफिनेटली ये लोग केंद्रीय मंत्री वगैरह बनते हैं। पॉलिटिक्स में बहुत अच्छा लाइफ होता है इन लोगों का, तो ये चीज होता है। और 36 वर्ष से ही ये लोग राजनीति करना शुरू कर, देखिए हमारा जो एज होता है ना 35, कोई भी शुभ फल, जैसा कि मैंने बहुत सारे वीडियो में बता रखा है, कोई भी शुभ फल जो है ना हमारे 35 के बाद फलित होना शुरू हो जाता है। अब 35 के बाद आप देखेंगे लाइफ एकदम से लाइन पे आ गया, पटरी पे आ गया। उससे पहले आपका स्ट्रगल का दौर, हानि का दौर रहता है, लेकिन 35 के बाद एकदम से लाइफ पटरी पे आ जाती है और आपकी लाइफ एकदम से दौड़ना है ना, एकदम एक्सप्रेस के तरह दौड़ना लाइफ शुरू हो जाता है 35 के बाद। इसीलिए 36 से ही ये लोग राजनीतिक करना, क्योंकि triangle का साइन हथेली में कहीं भी पॉलिटिक्स में देता है और साफ माइंड को बताता है। जिनके भी हथेली में triangle है, इसे हम लोग धनी साइन नहीं बोल सकते, इससे हम लोग एक्चुअल में आपके माइंड जो है ना, किसी का माइंड 1%, किसी का माइंड 2%, लेकिन इनका जो है ना 5% से ऊपर ही काम करेगा। एग्जाम्पल मैं दे रही हूँ, ठीक है। तो इस तरह के होते हैं। किसी के हथेली में अगर triangle हो तो बहुत ही शार्प माइंड के, बहुत ही जल्दी कोई भी चीज सीखते हैं। खासकर राहु पर्वत पे हो तो इन्हें तो मतलब कहना ही क्या, इनका दिमाग इतना शार्प होता है, तो ये चीज होता है। और ये लोग स्वस्थ भी होते हैं, सैनिक में भी होते हैं, केंद्रीय मंत्री, और छत्तीस वर्ष के बाद इन्हें सफलता मिलती है। अब देखिए, कभी कभी देखते होंगे आप triangle के अंदर triangle, triangle के अंदर triangle. एक व्यूअर्स ने, मुझे याद नहीं है किसने किया था, बट एक ने सवाल किया था मेरे राहु माउंट के triangle के अंदर triangle है। बाद में मुझे पता चला वो तो बहुत बड़े आदमी निकले, मतलब बहुत अच्छे पॉलिटिशियन थे। तो ये चीज बहुत अच्छा होता है यहाँ पे। उसके बाद देखिए यहाँ पे अगर ग्रिल का साइन हो, यानी कि आपके जाल का साइन हो, तो राहु पर्वत पे जाल हो तो सोचिए क्या हो सकता है। जेल यात्रा तो कराएगा ही कराएगा, ठगी में फंसाएगा ही फंसाएगा, jua satta में फंसाएगा ही, और कभी-कभी इलीगल चीजों में भी आपको बहुत गंदे तरीके से फंसते हैं। और दूसरा चीज depration, दुर्भाग्य, ईर्ष्यालु और मानसिक रोगी होते हैं, क्योंकि राहु जो है ना आपके हमेशा भ्रम की स्थिति पैदा करता है। राहु अगर पॉजिटिव हो जाए ना तो ये तो बहुत अच्छी बात है, आपकी तो बल्ले बल्ले है। बट वहीं पे यदि राहु निगेटिव हो जाए तो ये कहाँ तक क्या करेगा कहना मुश्किल है, है ना। इतना ज्यादा मानसिक परेशानी देगा तो मानसिक रोगी तक बना देता है, depration के एकदम से चरम सीमा पे पहुंचा देता है। तो राहु को हल्के में नहीं लीजिए, राहु को बहुत ज़्यादा राहु कैपेबल होता है आपको फल देने में, तो इसीलिए राहु को कभी भी हल्के में नहीं लेना चाहिए। हाँ मानते हैं इसे shadow planet बोलते हैं, इसे छाया ग्रह बोलते हैं, लेकिन जो है ना बहुत काम करता है, तो आपके अस्तित्व को हिला सकता है राहु, इतना ज़्यादा कैपेबल होता है। तो इसीलिए यहाँ पे जाल कभी भी हो तो ये निगेटिव साइन होता है। मैं रेमेडीज भी थोड़ा बता दूंगी आपको, बट यहाँ पे जाल कभी भी अच्छा नहीं बोला गया। काला तिल हो तो क्या हो, इसमें बहुत कॉन्ट्रोवर्सी है ना काला तिल के बारे में। बहुत कोई बोलते हैं अच्छा होता है, कोई बोलते हैं बहुत खराब होता है। एक्चुअल में क्या होता है, मैंने कुछ रिसर्च किया है और कुछ बुक का तो भी रीड तो मैंने किया ही है, बट कुछ रिसर्च से मुझे पता चला है कि राहु का तिल क्या करता है एक्चुअल में। देखिए राहु का जो तिल होता है ना, यहाँ पे इस एरिया में राहु का तिल जो है ना आपको छत्तीस वर्ष के उम्र तक, छत्तीस साल तक आपको बहुत ज्यादा स्ट्रगल कराएगा, जन्म धन दोनों की हानि कराएगा आपको, आपका स्वास्थ्य भी अच्छा नहीं रहेगा। लेकिन छत्तीस वर्ष के बाद जो आपकी लाइफ का ग्राफ ऊपर जाएगा ना, वो कभी भी नीचे नहीं आएगा। आप sharukh khan के हथेली में I think है यहाँ पे तिल, तो आप उनका लाइफ देख लीजिए। छत्तीस साल से पहले, थर्टी सिक्स ईयर से पहले उन्होंने बहुत स्ट्रगल किया, या फिर उनको पहले भी सफलता मिली होगी, बट मुझे उतना नहीं पता है। बट मैंने जो बात किया है लोगों से उससे पता चला है हाँ इनके लाइफ में थर्टी फाइव तक बहुत स्ट्रगल, इतने स्ट्रगल थे कि इन्हें मतलब धन और खाने तक का इनके पास में नहीं था। बट जैसे थर्टी सिक्स क्रॉस करने के बाद इनका जो लाइफ जो बदला वो अभी तक बदला हुआ है, मतलब ओल्ड एज हो चुका है उनका, और बहुत ज़्यादा बदल गया है। यानी कि सौभाग्यशाली एक तरह से हो जाना और सफलता, जिस काम में जाए उसी सफलता, चौतरफा सफलता देने का योग रखता है। इसीलिए यहाँ का तिल छत्तीस साल के बाद फल देगा, छत्तीस साल से पहले फल नहीं देगा। छत्तीस साल के पहले बहुत ज्यादा स्ट्रगल कराएगा, जनधन दोनों की हानि होगी, लेकिन बाद में बहुत अच्छा फल देता है। यदि यहाँ पे वृत्त का साइन हो, राहु पे अगर वृत्त हो, है ना, राहु पे वृत्त हो तो क्या होता है, यहाँ पे सर्कल होने का मतलब होता है धनहीनता, दुख और शत्रु जो होता है निजी लोगों से, जो कि अपने लोगों से चोट चपेट, कभी-कभी गला घोंट के मरना, इस तरह से इन सब, मतलब सर्कल का मतलब क्या होता है, बांध देना, एक जगह से गोला लगा के अब इससे बाहर आप नहीं जा सकते हो, है ना, इस तरह की चीजें। तो सर्कल और यहाँ पे होने का मतलब ये जीवन रेखा है, तो यहाँ पे सर्कल होने का और अपने लोगों से, ये मंगल अपने लोग का होता है, अपने भाई बहन का होता है। तो इस तरह से आप इसको जोड़िए। गुरु भी होता है अपने लोगों का, अपने भाई, बड़े भाई का होता है। तो यहाँ पे होने का मतलब होता है अपने लोगों से हानि, अपने लोगों से चोट चपेट, कभी-कभी गला घोट के भी डेथ वगैरह होने की संभावनाएं होती है। दूसरी चीज यहाँ पे सर्कल होने से क्या होता है, सेना में ये लोग उच्च पद, राजनीतिक में यश प्राप्त करते हैं। और मस्तिष्क रेखा और जीवन रेखा के बीच में हो तो ये बहुत अशुभ होता है, जैसा कि मैंने अभी बताया, ये बहुत ही अशुभ साइन होता है, लेकिन कुछ मैटर में शुभ होता है। जैसे सेना वगैरह अगर बन गए तो इन्हें बहुत अच्छी सफलता मिलती है। I think Rahu के बारे में मैंने कुछ नई बातें भी बताई और कुछ जो आप लोगों को शायद पता भी होगा। तो राहु और रेमेडीज के तौर पे राहु को शांत दो ही तरह से कर सकते हैं। जैसे कहते हैं ना, दुष्ट व्यक्ति को दो ही तरीके से शांत कर सकते हैं, या तो प्यार से या तो मार। तो इनको आप प्यार से करना चाहते हैं तो शिव जी का पूजा कीजिए, अगर डरा धमका के कराना चाहते हैं तो आप भैरव जी का पूजा कर सकते हैं, दुर्गा माँ का पूजा कर सकते हैं। लेकिन शिव जी का पूजा अगर करते हैं तो हद तक राहु शांत रहता है, ज़्यादा वो परेशान नहीं करता है। आप शिव जी का पूजा करते रहिए तो राहु आपका शांत रहेगा। और I think आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी है। यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नए हैं तो पुराने हैं तो शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।